Aam Admi Party चौतरफा घिर चुकी है। Kejriwal को समझ ही नहीं आ रहा है कि वो करे तो करे क्या। Kejriwal अपने नेताओं को ED और CBI से बचाएं कि अपनी सरकार की नाकामी छुपाएं। एक तरफ तो Kejriwal की पार्टी के नेता सलाखों के पीछे जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ Kejriwal की सरकार कई मुद्दों पर घिर चुकी है। लेकिन काम करने की जगह Aam Admi Party के नेता दूसरों पर आरोप लगाकर बचने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन BJP ने आपको एक्सपोज करने की ठान ली है। BJP लगातार आपकी पोल खोल रही है और एक बार फिर BJP ने बड़ा प्रहार करते हुए Kejriwal को घेर लिया है। वहीं BJP के अलावा कांग्रेस भी Aam Admi Party को एक्सपोज करने में लगी है। कांग्रेस के नेता ने भी आपको लेकर बड़ा खुलासा किया है। इस खबर में आपको बताएंगे कि कैसे BJP के अलावा कांग्रेस ने भी आपकी नींद उड़ा दी है। वहीं इस खबर में आपको ये भी बताएंगे कि कैसे PM Modi ने विपक्ष को दिया है करारा जवाब। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। Kejriwal का राजनीति में जब उदय हो रहा था तब Kejriwal कहते थे कि जी कोई भी काम मुश्किल नहीं है, सिर्फ जरूरत है मजबूत राजनीतिक इच्छा शक्ति की। रोज एक ही बात दिन में दस बार बोलते थे कि हम राजनीति को साफ और आपकी समस्या को दूर करने आए हैं। रोज एक राजनीतिक शिगुफा दिन में दस बार वो खुद और पूरी पार्टी दोहराती थी। जनता को भी लगा कि चलो एक मौका दे दिया जाए, तो जनता ने भी खुले दिल से Kejriwal को ऐतिहासिक बहुमत दिया। फिर पंजाब की जनता ने भी आपको चुना, लेकिन जब काम करने की बारी आई तो आपके नेता दूसरों पर ठीकरा फोड़कर भागना चाहते हैं। लेकिन BJP ने Kejriwal एंड कंपनी की पोल खोलकर रख दी है। BJP ने साफ कर दिया है कि Kejriwal ऐसे बहाना बनाकर नहीं बच सकते हैं। दिल्ली पर जहरीली हवा का खतरा मंडराने लगा तो Kejriwal एंड कंपनी के लिए एक कहावत तो कही जा सकती है कि नाच न जाने आंगन टेढ़ा। ऐसा ही हाल कुछ आपका भी है। दिल्ली वाले को झांसा देते रहते हैं और काम करने की बारी आती है तो आरोप किसी और पर लगा देते हैं। लेकिन BJP ने तगड़ा प्रहार कर आपको करारा जवाब दिया है। दरअसल दिल्ली में एक अफसर को लेकर एक बार फिर टकराव बढ़ सकती है। दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal से आग्रह किया है कि वो दिल्ली प्रदूषण नियंत्रण कमेटी के अध्यक्ष अश्विनी कुमार को सस्पेंड करे। गोपाल राय ने CM Kejriwal से आग्रह करते हुए कहा कि डीपीसीसी के चेयरमैन अश्विनी कुमार के असंवेदनशील और गैर जिम्मेदाराना व्यवहार को देखते हुए उन्हें सस्पेंड किया जाए। एक तरफ दिल्ली सरकार के मंत्री गोपाल राय ने दिल्ली प्रदूषण कंट्रोल कमेटी के चेयरमैन अश्विनी कुमार को सस्पेंड करने की मांग Kejriwal से उठाई है, तो वहीं दूसरी तरफ एनडीएमसी के उपाध्यक्ष ने दिल्ली सरकार पर गंभीर आरोप लगाते हुए तीखे सवाल पूछे हैं। एनडीएमसी के उपाध्यक्ष और BJP नेता सतीश उपाध्याय ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि दिल्ली सरकार पूरी तरह से भ्रष्ट है और उन्हें किसी काम को करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। वो सिर्फ बातें करते हैं और दूसरों पर आरोप लगाते हैं। या तो Arvind Kejriwal बैठक में नहीं आते हैं या फिर वो बैठक को स्थगित कर चले जाते हैं। वो कभी सवालों का जवाब नहीं देते हैं। पंजाब में जहां Aam Admi Party की सरकार है, वहां पराली जलाने के 500 से ज्यादा केस सामने आए हैं। वहीं हरियाणा में 100 से ज्यादा पराली जलाने के केस सामने आए हैं। आप सरकार कब एक्शन लेगी?
जब दिल्ली गैस चैम्बर बन जाएगी या फिर जब लोग बीमार हो जाएंगे तब दिल्ली सरकार एक्शन लेगी। वहीं BJP नेता संबित पात्रा ने कहा कि Kejriwal से सवाल पूछे जाने चाहिए कि वो दावा करते थे कि हम दिल्ली पंजाब को पेरिस बना देंगे। वहीं संबित पात्रा ने यह भी कहा कि Arvind Kejriwal दिल्ली के प्रदूषण के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन को भी जिम्मेदार ठहरा सकते हैं। तो देखा आपने कैसे दिल्ली में प्रदूषण के मामले में Kejriwal एक्सपोज हो गए हैं। हर साल वो कहते हैं कि हम प्रदूषण को कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन जब दिल्ली की हवा खराब होती है तो आपके नेता ब्लेम गेम खेलकर बचने की कोशिश करते हैं।
आम आदमी पार्टी की ऐसी बेइज्जती हुई है कि देखकर सब हैरान हैं। चुनावी मौसम शुरू होते ही Kejriwal चुनावी राज्यों के चक्कर लगाने लगते हैं, लेकिन Kejriwal को समझना चाहिए कि पहले वो अपनी पार्टी को जमीनी स्तर पर मजबूत करें और फिर चुनाव मैदान में उतरें। लेकिन Kejriwal को तो जल्दी रहती है कि कैसे भी उनकी पार्टी कुछ सीटें जीत कर उस चुनावी राज्य में खाता खोल ले। इसके लिए Kejriwal कुछ भी करने के लिए तैयार रहते हैं। लोगों को फ्री का लालच देने के साथ साथ दूसरी पार्टी के नेताओं को भी टिकट का लालच देकर अपने साथ जोड़ देते हैं। लेकिन इस बार Kejriwal को लेने के देने पड़ गए हैं। मध्य प्रदेश चुनाव में बहुत ड्रामा हो रहा है और सबसे ज्यादा ड्रामा हो रहा है कांग्रेस और आम आदमी पार्टी में। ये दोनों पार्टियां कहने को एक साथ इंडिया अलायंस में हैं, लेकिन राज्य में संगठन विस्तार की चेष्टा के लिए आम आदमी पार्टी कांग्रेस को नुकसान पहुंचाने में बिल्कुल भी गुरेज नहीं कर रही। दिल्ली, गुजरात और पंजाब से होते हुए आम आदमी पार्टी एमपी पहुंची है कांग्रेस को नुकसान देने। कांग्रेस को जितना खतरा BJP से नहीं है, उससे ज्यादा खतरा कांग्रेस को आम आदमी पार्टी से है। लेकिन अब खेल हो गया है बड़ा और नाटकीय भी। मध्य प्रदेश में आम आदमी पार्टी को बड़ा झटका लगा। आम आदमी पार्टी के घोषित उम्मीदवार ने आम आदमी पार्टी को टाटा बाय बाय बोल दिया। आप में शामिल होने के बाद उस समय उनको बड़ा उलटफेर हो गया, जब विवेक यादव के पास प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ और पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह का फोन पहुंचा। इस बीच कांग्रेस के अन्य वरिष्ठ नेता भी लगातार उनके संपर्क में रहे। फिर स्थितियां ये बनी कि विवेक यादव ने आम आदमी पार्टी का टिकट छोड़कर कांग्रेस पार्टी का दामन थाम लिया। साथ ही यह भी कहा गया कि वो उज्जैन उत्तर से अब चुनाव नहीं लड़ेंगे और कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी को अपना समर्थन देंगे। विवेक यादव ने कहा कि मैं जन्मजात कांग्रेसी हूं। मैंने उज्जैन उत्तर विधानसभा से उम्मीदवारी जताई थी, लेकिन टिकट न मिलने से मैंने नाराजगी में आम आदमी पार्टी की सदस्यता ले ली थी और आम आदमी पार्टी ने मुझे उज्जैन उत्तर से अपना उम्मीदवार भी घोषित कर दिया था। लेकिन मुझसे मध्य प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष कमलनाथ और दिग्विजय सिंह ने फोन पर चर्चा की कि उसके बाद अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सचिव और प्रदेश सह प्रभारी कुलदीप इंदौरा मुझसे मिलने मेरे निवास स्थान पर पहुंचे, जो कि मुझे अपने साथ लेकर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ के पास भी गए थे, जहां कमलनाथ जी ने मुझे पार्टी हित में काम करने और पुनः पार्टी में आने के लिए कहा। मध्य प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी और पार्टी महासचिव रणदीप सिंह सुरजेवाला ने विवेक यादव के साथ एक वीडियो भी जारी किया। विवेक यादव ने ये कहा कि टिकट नहीं मिलने से नाराज जरूर था, लेकिन वरिष्ठ कांग्रेस नेता लगातार संपर्क में थे। तो देखा आपने कैसे Kejriwal कांग्रेस के नेता को अपना कैंडिडेट बता रहे हैं, लेकिन वो कैंडिडेट भी भाग गया। उन्हें भी मालूम है कि आम आदमी पार्टी की दाल गलने वाली तो है नहीं। ऐसे में जमानत जब्त करवा कर अपनी बेइज्जती करवाने से अच्छा है कि वापस पुरानी पार्टी में जाकर पार्टी के लिए काम किया जाए।
PM Modi और BJP के खिलाफ बने विपक्षी इंडी गठबंधन में कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा। ऐसा लग रहा है जैसे लोकसभा चुनाव से पहले ही ये गठबंधन दम तोड़ देगा। गठबंधन में शामिल कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच सबसे ज्यादा तकरार देखने को मिलती है। पंजाब की सियासत में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी दोनों एक दूसरे के पीछे हाथ धोकर पड़े हैं। कांग्रेस आम आदमी पार्टी को अपने कामों में वादा खिलाफी के कारण घेर रही है, तो वहीं दूसरी ओर आम आदमी पार्टी भी लगातार कांग्रेस में सेंधमारी कर रही है। आए दिन कोई ना कोई कांग्रेस नेता आम आदमी पार्टी में शामिल होता जा रहा है, तो वहीं दूसरी ओर कांग्रेस भी आम आदमी पार्टी को घेर रही है। लेकिन सवाल यही है कि जब ये लोकसभा चुनाव 2024 में जाएंगे तो जनता को क्या कहेंगे कि राज्य में हम गाली देंगे, लेकिन केंद्र में PM Modi के डर से हम साथ-साथ हैं। तो क्या जनता फिर से ऐसे लोगों पर भरोसा करेगी जो खुद ही एक नहीं है? दरअसल कांग्रेस नेता Navjot Singh Sidhu आम आदमी पार्टी पर जबरदस्त प्रहार कर रहे हैं। सिद्धू ने कहा कि ये पंजाब की त्रासदी रही है, लोगों ने अपने फायदे के लिए सिस्टम को बदल दिया और पंजाब को पीछे धकेल दिया। आज भी असली मुद्दों से ध्यान को भटकाया जा रहा है। असल लड़ाई तो पंजाब को बचाने की है। पंजाब में पानी की कमी है, दस सालों में बारिश तीस फीसदी कम हुई है। पंजाब के पास पानी देने के लिए नहीं है, लेकिन ये सिर्फ भटकाने के लिए उठाया गया। असल मुद्दा ये है कि पानी जो हमारे पास है उसका मैनेजमेंट कैसे करना है। अस्सी फीसदी पंजाब डार्क जोन में है। पंजाब की दिक्कत इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि पीने का पानी नहीं है। मालवा से कैंटर ट्रेनें चल रही हैं। नहरी पानी जो पीने के लिए लोगों को मिलना चाहिए वो हम दूषित कर चुके हैं। पंजाब के हरीके का पानी जो ए ग्रेड पीने लायक था अब सी ग्रेड हो चुका है। अब सिर्फ पंजाब में रोपड़ नहर का पानी ही पीने लायक बचा है। Navjot Singh Sidhu ने कहा कि पंजाब में रेत पंद्रह हजार रुपए में मिल रही है, ये कांग्रेस के समय तैंतीस सौ रुपए में मिलती थी। पंजाब सत्रह से बीस रुपए में बिजली खरीद रहा है। पीएसपीसीएल को गिरवी रखकर लोगों को सुविधाएं दी जा रही हैं। किसानों को मंडियां बनाकर देने की बात कही थी जहां अच्छे दाम मिले। Navjot Singh Sidhu ने यह भी कहा कि शराब से राजस्व जमा करने की बातें होती थी, लेकिन अवैध शराब बिक रही है। पंजाब के इन मुद्दों पर कोई भी बात करने को तैयार नहीं। पंजाब में नशा बंद करने की बातें होती थी, लेकिन आज तक कुछ नहीं हुआ। पंजाब में राजनेताओं, पुलिस और तस्करों का नेक्सस चल रहा है। पंजाब का युवा विदेश भाग रहा है। विदेश में ट्राला चलाने वाला वहां सात हजार डॉलर कमा रहा है, लेकिन सरकार यहाँ बातें बना रही है। यहाँ पर युवाओं को रोजगार और उचित पगार नहीं है। वहीं सिद्धू ने आगे कहा कि पंजाब में बेअदबी के मामलों में इंसाफ मिलने की उम्मीद नजर नहीं आ रही है। एसआईटी बार बार बनाकर केस के गवाहों और तथ्यों को इतना कमजोर कर देती है कि अब कुछ नहीं हो सकता। तो देखा आपने कैसे कांग्रेस और आम आदमी पार्टी एक दूसरे से लड़ रहे हैं। अब देखना है कि कैसे आम आदमी पार्टी और कांग्रेस जनता को भरोसा दिला पाती है। आपने कहावत तो जरूर सुनी होगी, ना करते हैं ना करने देते हैं। ऐसा ही हाल कह लीजिए कि विपक्ष का भी है। कभी अपने शासनकाल में कुछ कर ना पाए, लेकिन Modi Sarkar कर रही है तो चलते ही हैं। विपक्ष कहता है कि Modi राज में अर्थव्यवस्था के चौपट हाल है, लेकिन जो रिपोर्ट सामने आ रही है वो पीएम आर्थिक नीति का समर्थन करती हैं। विपक्ष दावा करता है कि Modi के राज में त्राहिमाम मचा हुआ है, सब खत्म हो चुका है, लेकिन विपक्ष को देखना चाहिए कि PM Modi के नेतृत्व में देश लगातार आगे बढ़ रहा है।
अब एक ऐसी खबर निकलकर सामने आ रही कि भारत जल्द ही दुनिया को चौंकाने वाला है। PM Modi लगातार देश के लिए काम कर रहे हैं और उनके सही फैसलों की वजह से ही आज भारत के लिए अच्छी खबर आई है और ये खबर विपक्ष के मुंह पर करारा तमाचा है, जो कहते हैं कि Modi ने देश को बेच दिया है। भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और 2030 तक तिहत्तर सौ अरब अमेरिकी डॉलर की जीडीपी के साथ जापान को पछाड़कर दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने की संभावना है। वहीं एशिया में दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा Bharat. S and P global India विनिर्माण ने अपने नवीनतम खरीद प्रबंधक सूचकांक में ये बात कही। साल 2021 और 2022 में दो वर्षों की तीव्र आर्थिक वृद्धि के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था ने 2023 वित्त वर्ष में भी निरंतर मजबूत वृद्धि दिखाना जारी रखा। मार्च 2024 में समाप्त होने वाले वित्त वर्ष में भारत का सकल घरेलू उत्पाद 6.2 से 6.3 प्रतिशत बढ़ने की उम्मीद है। इससे भारतीय अर्थव्यवस्था इस वित्त वर्ष में सबसे तेजी से बढ़ने वाली प्रमुख अर्थव्यवस्था होगी। अप्रैल जून तिमाही में एशिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर सात दशमलव आठ प्रतिशत रही। एस एंड पी ग्लोबल ने कहा कि निकट अवधि के आर्थिक दृष्टिकोण में 2023 के शीर्ष के समय और 2024 में निरंतर तीव्र विस्तार का अनुमान है, जो घरेलू मांग में मजबूत वृद्धि पर आधारित है। अमेरिकी डॉलर के संदर्भ में मापी गई भारत की वर्तमान कीमतों की जीडीपी 2022 में 3500 अरब अमेरिकी डॉलर से बढ़कर 2030 तक 7300 अरब अमेरिकी डॉलर होने का अनुमान है। आर्थिक विस्तार की इस तीव्र गति के परिणाम स्वरूप 2030 तक भारतीय जीडीपी का आकार जापानी जीडीपी से ज्यादा हो जाएगा, जिससे भारत एशिया प्रशांत क्षेत्र में दूसरे सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। अमेरिका वर्तमान में दो लाख पाँच हजार पाँच सौ अरब अमेरिकी डॉलर्स की जीडीपी के साथ दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। इसके बाद चीन अठारह हजार अरब अमेरिकी डॉलर्स के साथ दूसरी और जापान बयालीस सौ अरब डॉलर के साथ तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। वहीं भारतीय जीडीपी का आकार 2022 तक ब्रिटेन और फ्रांस की जीडीपी से भी बड़ा हो चुका था। 2030 तक भारत की जीडीपी जर्मनी से भी आगे निकलने का अनुमान है। अब देखना है कि विपक्ष PM Modi की तारीफ करेगा या कुंठा से ग्रसित हो जाएगा।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।